नमस्कार। आज का मेरा विषय आपके सामने है global warming, enjoy it. Presentation शुरू करने से पहले मैं ये चाहता हूँ कि आप छोटी सी एक दस सेकंड की एक छोटी सी तो बेसिकली Global Warming है क्या? अगर हम इस स्लाइड को देख, जो भी फिल्म दिखाई थी मैंने उसको देखें तो उसमें एक स्ट्रीम फ्रोजन है और एक में पानी बह रहा है। यही एक थीम को लेके मैं आगे अपनी प्रेजेंटेशन बढ़ाता हूँ और इसके इस फिल्म के ज़रिए मैं अपनी बात को रखूँगा। जब भी हम Global Warming के बारे में आ, सुनते हैं तो एकदम ख्याल आता है अंटार्कटिका का, आर्कटिक का और वो बर्फ़ का जो उसमें पड़ी हुई है, जमी हुई है इतने सालों से। दूसरी बात आती है कि Global Warming के कारण जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट हो गए और जो पोलर बियर्स हैं वो बेचारे बहुत दुविधा से एक जगह से दूसरी जगह में जा रहे हैं और उनकी अस्तित्व ही खतरे में आ गया है, क्योंकि सारी की सारी एक समय आएगा जब वो सारा का सारा बर्फ़ पिघल जाएगी और पोलर बियर खतरे में आ जाएँगे और क्योंकि बर्फ़ नहीं होएगी तो वो ड्राउन हो जाएँगे। और जैसे गार्डियन ने कहा था कि polar bear are dying due to global warming, ऐसे ऐसे शीर्षक हमारे को बताए जाते हैं Global Warming का जब भी बात होती है। दूसरी बात होती है, अगर ये काफ़ी नहीं है तो हमें बताया जाता है कि पॉल्यूशन के कारण, Global Warming के कारण पॉल्यूशन बहुत बढ़ गया है और मैन मेड एक्टिविटीज़ के कारण बहुत बढ़ गया है और ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ गई हैं और कुछ समय के बाद इन ग्रीन हाउस गैसेस में से एक गैस को निकाल दिया जाता है और बताया जाता है कि कार्बन डाइऑक्साइड के कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली है। तो ये स्टोरीज जब भी हम Global Warming के बारे में बात करते हैं, ये, ये एक अनसर्टेनिटी वाली बातें और एक फियर क्रिएट करने वाली बातें एक एजेंडा के तौर पे हमारे को बताई जाती हैं।
और अगर इसकी थोड़ी तहकीकात करें तो मैन कब से ये रिलेट हुआ है? जब से ये यूनाइटेड नेशंस आईपीसीसी बनी है, international panel on climate change, जब से ये बनी है तब से इसका एक ही एजेंडा है कि मैन को किसी ना मैन और उसकी एक्टिविटीज़ को किसी ना किसी तरह Global Warming के टेम्परेचर्स के साथ जोड़ा जाए। कार्बन डाइऑक्साइड, अल गोर की इनकन्वीनियंट ट्रुथ, और ये जितनी भी यूनाइटेड नेशंस की आईपीसीसी की जो जितनी भी रिपोर्ट्स इनिशियल आई हैं, सारी कार्बन डाइऑक्साइड को बड़े ढंग से हॉकी स्टिक कर्व बना के कि जैसे जैसे बनता जाएगा वैसे वैसे ग्लोबल टेम्परेचर्स बढ़ते जाएँगे और बढ़ने के कारण एक टाइम ऐसा आएगा कि वो बर्दाश्त से बाहर हो जाएँगे और ह्यूमन सिविलाइजेशन सारी अस्तित्व का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। तो ये सारी की सारी यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट Global Warming के बारे में है और ये सारी की सारी हमारे अंदर फियर क्रिएट करती है। क्या ये सच है? नहीं, सच इससे बिल्कुल विपरीत है। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एसेंशियल पार्ट है हमारी फूड चेन का। अब ह्यूमन पॉपुलेशन सिक्स बिलियन है, नाइन बिलियन ईयर्स तक एक्सपेक्टेड है, थोड़े से सालों में हो जाएगी, दस अगले डिकेड में। तो उसको सबसे ज़्यादा ज़रूरत क्या है? प्लांट्स की है, और प्लांट्स, प्लांट्स खाने के लिए फूड चेन में बहुत इंपॉर्टेंट है और उसको सबसे ज़्यादा ज़रूरत कार्बन डाइऑक्साइड की। तो ये एक नेचुरल फिनोमिना जो बैलेंसिंग कर रहे हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड के इस कोई हुआ नहीं है। तो पोल्यूशन दूसरी चीज़ है जो इन्होंने बताया है कि पोल्यूशन करके हो रहा है। तो पोल्यूशन दो तरह से होता है, एक, एक है नेचुरल और एक है वॉल्केनिक। तो अगर हम जियोलॉजिकल पास्ट में जाएँ तो ऐसे ऐसे वॉल्केनोज हुए हैं जो दो दो हज़ार किलोमीटर की वॉल्केनिक इरप्शंस हुई हैं यहाँ पे पास्ट में, जिसके जिस जो बहुत ही भयानक रही हैं, लेकिन वो एक नेचुरल प्रक्रिया, प्रक्रिया है और वो पोल्यूशन अलग चीज़ है। और कई अब जब मैन मेड है, इंडस्ट्रियलाइजेशन अभी सौ दो सौ साल से आया है, तो ये एक अलग प्रक्रिया है। तो दोनों का Global Warming से कोई लेना देना नहीं है। ये एक जियोलॉजिकल प्रक्रिया और एक मैन मेड प्रक्रिया है और इसका वार्मिंग से कोई लेना देना है या नहीं है, ये एक बहुत साइंटिफिक विषय था और इसको सिर्फ मैन के साथ जोड़ दिया गया, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। और फ्लड्स और साइक्लोन्स बढ़ रहे हैं ये Global Warming के कारण, ये एक नेचुरल सी प्रक्रिया है, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ कि कैसे मैं इसके बारे में बता विश्लेषण करते हैं। तो ये जो दूसरी चीज़ है जो नाइन नो, अभी तक हम देख रहे हैं कि इसका कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं है, सिर्फ एक ये ऐसा हो गया, पोलर बियर आ गया, पोल्यूशन आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ गई, इसलिए टेम्परेचर बढ़ रहे हैं, कोई भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं।
कि इससे क्लाइमेट चेंज इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है। तो मैं इसमें क्लाइमेट चेंज में कैसे आया, लद्दाख में मैं काम कर रहा था और मेरा अच्छा काम चल रहा था Himalaya में ग्राउंड Water एक्सप्लोरेशन का। और अगर उसमें मैंने ये देखा कि जब मैं यहाँ पे था तो Global Warming तो बेस्ट पार्ट है यहाँ पे लद्दाख में, क्योंकि जब वार्मिंग टाइम्स में यहाँ पे लद्दाख में आओ तो ये एक जन्नत नज़र आती है, सर्दियों में आओ तो यहाँ पे सब कुछ फ्रीज होता है, इवन कि पानी जैसे मैंने दिखाया आपको वो भी फ्रीज हो जाता है, शुरू हो जाता है। तो warming is the best part to be on this planet Earth. We are fortunate, our generation is fortunate, next generation would be fortunate कि अब हम वार्मिंग टाइम्स में इस प्लानट पे आए हैं। Imagine if you cannot enjoy warming, just imagine, uh, ask people who have been to Antarctica और आर्टिक और उनकी लाइफ कैसी होती है। That is what it is to be in global cooling times. तो ये हमारे को देखना है कि कैसे हम वार्मिंग के साथ रह सकते हैं। अ, अगर हम, मेरी इसमें इन्वॉल्वमेंट सिर्फ यही हुई कि मैं पानी के साथ पहले काम कर रहा था, ग्राउंड Water एक्सप्लोरेशन के साथ, और माउंटेन्स पहले डिवॉइड थे ग्राउंड Water के साथ, रिसोर्सेज के साथ, तो मैं उसमें कॉन्सेप्चुअल मॉडल बनाया, occurrence and movement of ground water resources, और उसका एक मॉडल प्रस्तुत किया। फिर मैं छः हाइड्रोस्टैटिक ग्राफिक जोन से सात हाइड्रोस्टैटिक ग्राफिक जोन में आया और कैसे डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज देके, कॉन्सेप्चुअल मॉडल देके ग्राउंड Water एक्सप्लोर किया हमने लद्दाख में, हिमा-, हिमाचल में भी किया, फिर लद्दाख में भी किया, फिर, अ, मतलब इन द, अ, ये seven zone in the Tsangpo suture zone में के आसपास भी किया, फिर काराकोरम रेंज में भी किया। और I was very happy exploring water resources for Indian army and civil population. और ये सियाचिन में भी हमने पानी निकाला, ग्राउंड Water, अ, गिनीज बुक में भी हमारा नाम आया। तो ये सब कुछ चल रहा था बड़ा अच्छा, और मीडिया से भी काफ़ी अच्छी कवरेज मिल रही थी। पर जब ये क्लाइमेट की, अ, बात से मैं कैसे जुड़ा, तो 2007 का इंसिडेंट है कि हमने ये पढ़ा एक रिपोर्ट है कि human activities are responsible, uh, are raising the temperature. Ladakh में जब आप काम कर रहे हो, यहाँ पे कोई ह्यूमन एक्टिविटी नहीं है इतनी ज़्यादा, ना इंडस्ट्रियलाइजेशन है, पर यहाँ पे फिर भी इम्पैक्ट क्लाइमेट चेंज का आप देख सकते हो। फिर यूनाइटेड नेशंस, अ, की भी रिपोर्ट आई कि ये यूनाइटेड नेशंस ब्ला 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 करके, और इन्होंने, अ, टेम्परेचर्स बढ़ा दिए हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ा दी है और ये सब ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ गई हैं मैन मेड एक्टिविटीज़ के कारण। पर यहाँ पे कहीं पे लद्दाख में मैन मेड एक्टिविटीज़ नहीं थी, फिर भी ये सब कुछ बहुत अजीब सा लग रहा था मेरे को कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है और फिर भी यहाँ पे ये कैसे ये, अ, हमारे साइंटिस्ट लोग, अ, ग्रीन हाउस गैसेस को Global Warming के साथ जोड़ रहे हैं और कैसे ये मैन मेड एक्टिविटीज़ को Global Warming के साथ जोड़ रहे हैं, ये तो एक नेचुरल सी प्रक्रिया है Global Warming और ग्लोबल कूलिंग। तो ये फिर मैंने एक स्टेटमेंट दी थी कि ये जो जितना भी पैनिक है Global Warming का 2008 में, कि ये सब कुछ सही नहीं है, ये मिसप्लेस्ड है बिल्कुल। अब ये इतना कहना ही सही नहीं था। फिर मैंने एक कॉन्सेप्ट सा, जब इतने साल लद्दाख में काम कर रहे थे तो एक कॉन्सेप्ट सा बनाया, God give me the courage to change the things I can, pollution and technology, accept the things I cannot change, climate, global warming and global cooling, serenity and wisdom to know the difference. तो ये एक ओल्ड प्रोवर्ब थी जिसने मेरी ज़िंदगी को बदला। तो इसको मैंने क्लाइमेट चेंज में डाल के देखा तो पोल्यूशन और टेक्नोलॉजी को हम चेंज कर सकते हैं, वो हमारी बनाई हुई है, इंसान की बनाई हुई है, जिससे हम पोल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं। अगर हम टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर देंगे, ग्रीन टेक्नोलॉजी ले आएँगे, अच्छी अपने रिवर्स को अच्छा पोल्यूट नहीं करेंगे, अपनी वातावरण को साफ रखेंगे, तो हम पोल्यूशन को और कार्बन डाइऑक्साइड लेवल्स को, ग्रीन हाउस गैसेस को रोक सकते हैं, लेकिन क्लाइमेट चेंज को रोकना असंभव है। वो होना ही है, वो नेचुरल प्रक्रिया है। वो वो मैं आगे से थोड़ा सा बताऊंगा आपको। फिर जब ये सारी बातें आ गई तो नेचुरल सी बात है, एक जियोलॉजिस्ट के नाते ये बोलना ही काफ़ी नहीं था, मुझे उसको प्रूव भी करना था। तो अब क्या हुआ, मैं पानी तो पहले से एक्सप्लोर करता था, ड्रिल करता था लद्दाख में, और फिर मैंने देखा कि जितने भी एविडेंसेस थे हमारे एक्सप्लोरेशन के, चाहे वो पेलियो चैनल्स थे, चाहे वो पेलियो क्लाइमेटिक सिग्नेचर्स थे, चाहे वो ग्लेशियल रिसीड को हम देखते थे, मोरेन्स कहाँ पे हैं, पेलियो लेक्स को देखते थे, और बाकी भी जितने भी एविडेंसेस इधर उधर से जो मिलते थे हमारे को सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस, उनको सबको मैंने पानी के साथ साथ क्लाइमेट के रूप में भी अब देखना शुरू किया। अब प्रायोरिटी थी सेडिमेंट्स और क्लाइमेट चेंज सिग्नेचर्स को आइडेंटिफाई करने की, तो ये किया। तो उसी टाइम इत्तेफाकन मेरे को एक प्रोजेक्ट मिला था Leh augmentation water supply scheme का। तो वहाँ पे आर्मी के लिए मैं borewell कर रहा था। मैंने बड़ा सिंपल सा एक किया, जब हम एक्सप्लोरेशन करके ड्रिल करने लगे तो मैंने देखा कि जो ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी हमारी बड़ी सही है। तो एक साइट एक्सप्लोर की जहाँ पे पेलियो चैनल्स मेरे को नज़र आ रहे थे। तो वहाँ पे जब हमने ड्रिलिंग शुरू की, अब सैंपल्स मैं पानी के लिए नहीं देख रहा था, पानी के लिए तो देख ही रहा था, लेकिन सैंपल्स मैंने क्लाइमेट सिग्नेचर्स के लिए भी देखने शुरू कर दिए कि कौन कौन से सैंपल्स आ रहे हैं, लेकिन उसकी क्या एफिनिटीज़ अब Leh में है तो हमारी या तो बैथलिथ से होनी चाहिए, क्या हो सकता है कि स्टोक कांगड़ी के सेडिमेंट्स वहाँ से अक्रॉस आ गए हों इंदस के, तो वहाँ पे हमारे को वो मिलने चाहिए। तो मैंने ये देखा कि पहले 20-30 फुट तक तो हमारे को ये ऑल्टरनेट लेयर्स मिल रही थी ग्रेनाइट की, जिसमें डोमिनेंस थी, फिर सिल्ट सिल्टस्टोन और सैंड की डोमिनेंस थी, पेबल्स की, और फिर धीरे धीरे जैसे हम नीचे जा रहे थे तो हमने देखा कि जो कंसंट्रेशन है सारी, वो सारी की सारी बदल रही है। किसकी बदल रही है मतलब ये जो सेडिमेंट्स हैं ना तो वो खारदुंग ग्लेशियर के हैं और ना ही वो स्तोक कांगड़ी के हैं। तो किसके थे वो? ये थे इंदस ग्लेशियर के बेसिकली। तो इंदस ग्लेशियर के जो सेडिमेंट्स हमारे पास आए तो हमने देखा इसका कि ये ये इंदस ग्लेशियर के सेडिमेंट्स थे, ना तो ये खारदुंग से मिलते थे बैथलिथ से, ना ही ये स्तोक कांगड़ी के सेडिमेंट्री रॉक से मिलते थे। तो हमने ये बेसिकली ये निष्कर्ष निकाला कि ये these have been transported from Mansarovar great distance और ये इंदस ग्लेशियर के सेडिमेंट्स थे, क्योंकि ये ग्लेशियल रिमेन्स थे। तो ये इंदस ग्लेशियर जब था, ये काफ़ी दूर से आया, तो फर्स्ट टाइम हमने ये इंदस ग्लेशियर की एविडेंसेस ढूंढ लिए थे। अब इंदस ग्लेशियर का मतलब था कि अगर हम 11,714 साल मान लें, जो डेनिश borewells का डेटिंग कर रखी है आइस कोर्स की उन्होंने आर्टिक में या ग्रीनलैंड में, तो उसकी डेटिंग के हिसाब से मान लें तो लास्ट आइस एज खत्म हो गई थी 11,700 साल पहले। तो उसके बाद जितने भी ये एविडेंसेस मिल रहे थे तो ये सारे के सारे तब खत्म हो गई थी और उसके बाद ये एक्टिविटीज शुरू हुई लेटरल खरदुंगला ग्लेशियर की और स्टोक कांगड़ी ग्लेशियर का इसका वो हुआ, पर वो अलग विषय आ जाता है, लेकिन हमारे को एविडेंसेस मिल गए थे। तो Global Warming का पहला एविडेंस हमारे को ये मिल गया था जब हम borewell कर रहे थे आर्मी के लिए। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारा था कि आगे हम जा रहे थे, क्या बोलते, चांगथांग की तरफ, तो वहाँ पे हमारे को ये Rocks में, ग्रेनाइट्स में ये सिग्नेचर्स मिले जो बड़े टिपिकल से सिग्नेचर्स थे। आते जाते हमने पहले भी बहुत बार देखा था इनको, लेकिन अब ये समझ में आने लगे कि ये सिग्नेचर्स हमेशा ये रहती थी उत्सुकता कि ये जियोमॉर्फिक फीचर्स बने कैसे यहाँ पे इतनी हाइट में, ये कम से कम तीस चालीस मीटर ये ऊपर थे, ये क्या बोलते, अगर ये मान लें यहाँ पे ये जो चीज़ है रिवर इंदस यहाँ पे बह रहा था, तो ये सिग्नेचर्स काफ़ी ऊपर थे। तो मैंने ये देखा जब ये ऑब्जर्व करने लगे तो ये अल्फा ये बिल्कुल सी की तरह थे, कुछ यहाँ पे प्रोटूबरेंस थी, फिर ये डिप्रेशन था, फिर ये प्रोटूबरेंस थी और फिर ये डिप्रेशन था। और ये ऐसे ऐसे देखा तो हमने नोट किया कि ये सारे के सारे करीब दस साइकिल्स ऐसे हमने मेजर किया, तो दस साइकिल्स थी हर चार साल के, चार साइकिल्स, जैसे एक साइकिल ये हो गई, तो ये ये हमने देखा कि ये अल्फ़ाबेट सी को रिप्रेजेंट करता है ये। फिर ये यहाँ पे प्रोटूबरेंस है, फिर ये अल्फ़ाबेट सी है, यहाँ पे डिप्रेशन है, ये है। तो ऐसे ऐसे करके हमने रिकंस्ट्रक्ट करके, और ये यहाँ पे हम खड़े हैं, देखिए हमारी हाइट कितनी है, पाँच फीट है, तो ये बारह फीट के करीब यहाँ से इसका डिफरेंस है, पर इनकी दोनों की हाइट ये यूनिफॉर्मिटी है, और ये अप्रोक्सीमेटली ये आधा आधा है उसकी हाइट से, मतलब ये अगर वो बारह फीट था तो ये पाँच या छः फीट है। तो मतलब हमने ये देखा कि कैसे हर चार साल के बाद, हर चार साइकिल्स के बाद ये आधी साइकिल आ रही है। तो उसको अब हमने जब इसको एक्सट्रापोलेट किया तो ये पाया कि जो क्लाइमेट चेंज है वो एक यूनिफॉर्म हॉकी स्टिक कर्व की तरह नहीं चलता, ये चलता है एक सी कर्व की तरह, जहाँ पे Global Warming और ग्लोबल कूलिंग ऑल्टरनेट करते रहते हैं। तो कर्विलिनियर पैटर्न है और ice age curvilinearly transformed into warming and warming maxima, फिर बीच वाला जो पोर्शन है वो सारा का सारा ये वार्मिंग मैक्सिमा आ जाता है और फिर उसके बाद ये आइस एज आ जाती है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा फिनोमिना हमने ऑब्जर्व किया। तो ये मैं बता ही चुका हूँ कि एट साइकिल्स थी, और जब इसको फिर मैथमेटिकल कैलकुलेशन की 11,700 साल से पहले और फिर इसके बाद यहाँ से इन साइकिल्स को 10 साइकिल्स को, तो हर साइकिल की एज अप्रॉक्सीमेटली हमारे पास आ गई। जो कंप्लीट साइकिल थी उसकी 1338.6 इयर्स और जो हाफ साइकिल थी उसकी आ गई 669.3 इयर्स। तो अगर हम देखें एक साल कितना होता है तीन सौ पैंसठ दिन का, और एक दिन होता है 24 घंटे का, ऐसी जो एक क्लाइमेट साइकिल है उसकी अगर कैलकुलेशन हम हमने की इन साइकिल्स के हिसाब से, और जो आइस कोर हमारे को वहाँ से मिला था, जो डेट्स मिली थी, उसके कारण हमारी ये आ गई। तो अल्फ़ाबेट सी का क्या मतलब है, तो जो अगर हम वो जो अगर हम पहले वाली फिगर में जाएं तो ये, ये आइस एज है, फिर यहाँ पे वार्मिंग शुरू होती है तो ये मेल्टिंग शुरू हो जाती है। जब मेल्टिंग शुरू होती है तो पानी का पानी ज़्यादा आता है तो ये Rocks को ज़्यादा काटता है, और ये सेंटर में क्या है, ये Global Warming मैक्सिमा है। और फिर कूलिंग शुरू होती है और कूलिंग के बाद क्या होता है, ये आइस एज आ जाती है। तो ice age, warming, warming maxima, cooling, cooling और फिर आइस एज। तो ये हर बार ये अपनी प्रक्रिया ऐसे चलती रहती है, इसका इरिस्पेक्टिव ऑफ कि हम आ, क्या कर रहे हैं कि क्या नहीं कर रहे हैं। जैसे सन की साइकिल है वैसे ही ये साइकिल चल रही है Global Warming की भी और ग्लोबल कूलिंग की भी। अगर वो कुछ डेट्स डैनिश बोरवेल्स की जो सैंपल्स हैं उसके कारण ग्लेशियल मैक्सिमा जो लास्ट था आइस एज वो बदल जाती है, तो ये थोड़ी कैलकुलेशन बदल जाएंगी, अदरवाइज हमारी ऑब्जर्वेशंस बिल्कुल सही हैं। अगर इसी मॉडल को हम प्रस्तुत करें तो ये बेसिकली दर्शाता है दस साइकिल्स, ये ग्यारह हज़ार सात सौ पंद्रह साल से लेके आगे अगर तीन हज़ार ये अगली फ्यूचर प्रेडिक्शंस भी हम इस साइकिल, इस चार्ट के थ्रू कर सकते हैं। तो ये इंटरेस्टिंग है बहुत ज़्यादा। तो अगर मैं देखूँ कि ये 2010 में क्या हुआ, फ्लड बहुत आए थे और बद्रीनाथ में भी, केदारनाथ में भी आए थे, तो, तो उसमें क्या हुआ था हमारे को बहुत ज़्यादा वार्मिंग के कारण और अनप्रेसिडेंटेड बारिश यहाँ पे हुई थी, फ्लैश फ्लडिंग एक्टिविटी हुई थी। तो वो हमने 2010 बेसिकली मैक्सिमा था और उसके बाद अब हम बोल रहे हैं कि धीरे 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 कर्विलिनियर क्या हो रहा है वो उसकी तरह आ रहा है। अगर हम इसको देख लें ये लामायुरु के लिए, ये मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा 1006 में, तो उसमें क्या हुआ था, वहां पे भी एक ग्लेशियल लेक फ्लडिंग एक्टिविटी हुई थी। तो यहाँ पे भी हम दिखा रहे हैं कि ये ग्लेशियल मैक्सिमा था, यहाँ पे Global Warming मैक्सिमा था। फ्रोज अगर थेम्स रिवर फ्रोजन फ्रीज हुई थी तो ये हम यहाँ पे दिखा पा रहे हैं कि ये कैसे सोलह सौ सतहत्तर में फ्रोजन थे, थेम्स रिवर, जो थेम्स रिवर थी वो फ्रीज हो गई थी। तो वहाँ पे ग्लोबल कूलिंग लिटिल आइसेज अगर हम बता रहे हैं। तो अब इस मॉडल के तहत लोथल की सिविलाइजेशन भी मेरा ख्याल से हम अगर हम <coughs> रामायण काल में भी चले जाएं तो जो ब्रिज था वो उस टाइम Himalaya में ग्लेशियर ज़्यादा थे, सी लेवल वहाँ पे ओशन लेवल कम था, तो वो उसकी जो लेवल है वो भी हम एक्यूरेटली मेजर कर सकते हैं मेरा ख्याल। और फिर उसके बाद महाभारत में जो द्वारका की समर्जेंस है वो भी इस Global Warming के थ्रू यहाँ पे देखेंगे लोथल की जो समर्जेंस आ रही है वो भी Global Warming मैक्सिमा यहाँ पे आ रहा है। तो इस तरह से हम काफ़ी हद तक इस चार्ट से आगे की जो प्रिडिक्शंस हैं जो फ्यूचर में आने वाला है, तो नेक्स्ट हमारे को वरी करने की बात ये है कि वार्मिंग की नहीं, अगर हमारी नेक्स्ट से नेक्स्ट मतलब दो तीन जनरेशन चार जनरेशन के बाद, तो ये तेईस सौ में कूलिंग मतलब अभी शुरू कूलिंग शुरू हो जाएगी थोड़े सालों बाद, और फिर तेईस सौ में लिटिल जैसे थेम्स फ्रीज हो गई थी वैसे कई रिवर्स यहाँ पे फ्रीज हो जाएंगी इन फ्यूचर प्रेडिक्शंस में। ये मॉडल से हम जान सकते हैं, पर इसको भी काफ़ी डिटेल में करने की काम की ज़रूरत है। ये तो जो एविडेंसेस हमने सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस लिए थे, जैसे थेम्स का मैंने बताया आपको लिटिल आइस एज थी तीन हज़ार तीन सौ छत्तीस वो साल की, तो ये ये हाल हो गया था और ये आगे दो हज़ार तीन सौ चौंतीस में ऐसा हाल फिर होने वाला है। तो जब फ्रीज हो जाएगा सब कुछ <coughs> तो ले फ्लड्स जो थे 2010 के वो भी हमने बताया कैसे ये कोइंसाइड करते हैं हाफ साइकिल के लिए। तो केदारनाथ में जो, जो बद्रीनाथ में भी, जो केदारनाथ में जो अपने वो फ्लड्स आए थे और ये Leh में जो आए थे, उधर हम देख रहे हैं कि जो एक्यूमुलेशन हुई है सेडिमेंट्स की 10 फीट के करीब हुई है, 10 या 11 फीट के करीब हुई है, तो 3 मीटर के करीब एक्यूमुलेशन दोनों जगह हुई है। तो ये उतना ही पानी निकाल पाए हैं जितना, जितना ये कोइंसाइड करता है हाफ साइकिल के थ्रू। और अगर ये फुल साइकिल होती तो आप देखिए कितना, इमेजिन कीजिए कितनी ये डिस्ट्रक्शन करता। तो ये Leh फ्लड्स का ही सीन है, कैसे ये उसने 2010 में किया। और ये फिर आप देख रहे हैं कि लेक्स लेक्स का माउंटेन हाइड्रोजियोलॉजी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अब जितने भी माउंटेन लेक्स हैं वो ये सेंट्रल Himalaya में ये जैसे अब ग्लेशियर रिसीड करते हैं, अब ये देख रहे हैं ये सारे का सारा ग्लेशियर है और यहाँ पे क्या है कि ये यहाँ पे कोई ब्लॉकेड हो गई है और यहाँ पे ये लेक बन गया और ये लेक तब तक पानी जमा करता रहेगा जब तक ये ये थ्रेशोल्ड ये ब्रेक नहीं होता और जब ये थ्रेशोल्ड ब्रेक हो जाएगा तो हम फ्लैश फ्लडिंग बोलते हैं, जैसे केदारनाथ में हुई थी। अपना तो इस तरह से ग्लेशियल लेक्स बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स हैं, हमारे रिजर्वायर्स भी हैं, पर जब ये फ्लडिंग के पर ये अगर इनका ब्रीच हो जाए या हाइड्रोस्टैटिक डिसइक्विलिब्रियम हो जाता है तो यहाँ पे बहुत तगड़ी फ्लडिंग आ जाती है। तो ये जैसे ब्रीच हुआ ऐसे ही 1006 में जो लामायुरु ग्लेशियर था, ग्लेशियल लेक था, ये देख रहे हैं आप पूरी की पूरी बाउंड्री, ये पूरी की पूरी बाउंड्री लेक लेक की थी, पेलियो ग्लेशिएटेड लेक था ये सारा का सारा, और यहाँ पे आके ये ब्रीच कर गया, हाइड्रोस्टैटिक डिसइक्विलिब्रियम हुआ, यहाँ से ये ब्रीच कर गया और ये फ्लडिंग हो गई यहाँ पे। और ये जो बाकी रिमेन्स रह गई हैं अभी भी इसको लेक के रूप में देख सकते हैं, पर अब इसका बिल्कुल जो सरफेस है वो ऐसा लगता है जैसे मून लैंड ऑन Earth है। तो बेसिकली क्या है कि जो ग्लेशियर्स हैं Himalaya में और ग्लेशियल लेक्स हैं वो लाइफलाइन है Water रिसोर्सेज की, more than one billion population को फीड करती है ये। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द ग्लेशियर्स जो हैं Himalaya के वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं या on the verge of extinction है, बहुत कम रह गए हैं। अब ये खरदुंगला का ग्लेशियर है जो फीड करता है Leh टाउन को, तो आप देख रहे हैं कितना आ, कम कम मात्रा में रह गई है। ये काफ़ी पहले की तस्वीर है। तो हमारे को ये देखना है कि ये आ, इसको प्रिजर्व करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इसको हमने जैसे जो पहले वाला borewell मैंने ड्रिल किया था और वहाँ से लेके हमने जब इसको जो मैंने आपको दिखाई स्लाइड जहाँ से मेरा आया था और जो ये ट्रेस आउट किया, ये अप्रॉक्सीमेटली 22 या 23 किलोमीटर के करीब ये तेईस तेईस किलोमीटर के करीब ये रिसीड कर चुका है। तो ये ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है कि ये 23 किलोमीटर लास्ट आइस एज के बाद डिक्रीज कर गया, तो ग्यारह हज़ार सात सौ चौदह सात सौ चौदह साल के बाद ये यहाँ पे इतना रिसीड किया हुआ है। फिर अच्छा ये डबल हो गया, तो ये ये इतना रिसीड करके अब क्या है कि ये ये न, ये नदर्न साइड है इसका, तो ये अब जो रिमेनिंग ग्लेशियर यहाँ पे रह गया है तो ये एक किलोमीटर के करीब रह गया है। तो जब तक ये है तब तक हम Water रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं आ सकती Leh टाउन में, लेकिन जब ये ख़त्म हो जाएगा तो फिर क्राइसिस बहुत स्ट्रांग आने वाले हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो पर इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे कोई इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं थी।
और these glaciers became extinct और on the verge of extinction much before एक हज़ार में ये सारे के सारे ग्लेशियर्स एक हज़ार साल पहले मतलब ग्यारह हज़ार साल से ये रिसीड करना शुरू हुए थे, लेकिन एक हज़ार साल तक ये ऑलमोस्ट कई एक्सटिंक्ट हो गए, कई on the verge of extinction है। तो मैन का इसमें कोई रोल नज़र नहीं आता, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें, क्योंकि एक्सटिंक्ट एक हज़ार साल पहले हो गए ये ग्लेशियर। फिर एक और ग्लेशियर है, मौका मिला सियाचिन में काम करने का, सियाचिन ग्लेशियर में। तो जब हम ग्लेशियर में काम कर रहे थे सियाचिन ग्लेशियर में, तो देखा वहाँ पे ये ये ग्लेशियर की स्नाउट है, ये देखिए ये सारे का सारा ग्लेशियर है इधर इधर, और ये सारी की सारी यहाँ पे ये स्नाउट है इसकी। तो जो इसकी जो स्नाउट है बेसिकली वो हम देख रहे हैं कि 2005 तक जब हम गए थे तब आ, मैं थोड़ा लेट गया था, पर इससे पहले भी गया था और फिर 2005 में भी, तो इतना था और ये काफ़ी रिसीड कर चुका था। फिर हमने डॉक्यूमेंट कैसे किया इसको, एक वाई पॉइंट है, वाई जंक्शन है नुब्रा वैली में, वहाँ से लेके वहाँ पे ड्रिल किए बोरवेल्स, वहाँ के सैंपल्स लिए और यहाँ के सैंपल्स कंपेयर किए। फिर देखा हमने कि ये अठहत्तर के करीब उस टाइम था, तो अब ये मेरे ख्याल से ज़्यादा हो गया होगा। ये डॉक्यूमेंट करने वाली बात है, ये अब कितना रिसीड कर चुका है ग्लेशियर सियाचिन। तो इधर भी काराकोरम, ये काराकोरम रेंज में आ गया बेसिकली। तो काराकोरम रेंज का भी मतलब मैं सोच रहा था काफ़ी अच्छे ग्लेशियर्स होंगे और मेरे को डीवीओ जाने का भी मौका मिला। तो वहाँ पे भी जो ग्लेशियर्स का हाल है, अभी जब गलवान के उस एपिसोड में I was there, वहाँ पे जब ग्राउंड Water के लिए एक्सप्लोर कर रहे थे तो वहाँ पे भी ग्लेशियर्स है ही नहीं, या बहुत कम रह गए हैं। पर ये भी मैंने देखा सियाचिन भी अठहत्तर किलोमीटर के करीब, काराकोरम में भी इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है, Global Warming के कारण ग्लेशियर्स बहुत रिसीड कर रहे हैं। तो ये एक बहुत अहम विषय है। लेक्स भी यहाँ पे श्रिंक कर रहे हैं Himalaya ज में। अगर हम ये देखें तो ये सोमरारी लेक था, हमारे को यहाँ पे एक्सप्लोरेशन और ड्रिलिंग करने का मौका मिला। तो हमने ये देखा कि अब ये ये देखते हैं कि यहाँ पे हम ये ड्रिलिंग साइट थी हमारी, तो यहाँ पे कितनी ये रिसीड आ गया है। तो इसको जब हमने कैलकुलेट किया तो अप्रॉक्सीमेटली हमने ये देखा कि ये एट मीटर्स, ये ये जो है अप्रॉक्सीमेटली एक मीटर, एक हज़ार मीटर, एक हज़ार साल में ये रिसीड किया हुआ है। तो मतलब ये जो अप्रॉक्सीमेट है ये ये सारे का सारा one metre in thousand years ये रिसीड करा हुआ है। ये हमारी एस्टिमेशन हैं अभी, और बड़ी अच्छी डॉक्यूमेंटेशन हो सकती है अगर हम इसको और अच्छे ढंग से करें।
सॉरी ये ये सोमोरिरी लेक था। फिर ये पैंगोंग लेक थ्री इडियट्स के बाद बहुत फ़ेमस हो गया और हर कोई अब ये यहाँ पे आके करना चाहता है, पर हमारे को लुकुंग में भी जो स्टार्टिंग पॉइंट है इसको और थाकुंग में भी ड्रिल करने का मौका मिला। अब यहाँ पे बेसिकली ये फोर फिंगर्स और एट फिंगर्स आपने बहुत सुनी होंगी। तो जब हम ये डॉक्यूमेंट कर रहे थे तो हमारे को पूरे ऐसे एविडेंस मिले कि पहले ये जो पैंगोंग लेक था, ये लेक नहीं था, ये ट्रिब्यूटरी थी, ये रिवर था बेसिकली, और ये ट्रिब्यूटरी थी श्योक रिवर की। और ये श्योक रिवर से कब ये उसमें बदल गया, ये भी मेरे ख्याल से थाउज़ेंड ईयर्स के आसपास ही होगा, जब इसके मतलब यहाँ पे जो ग्लेशियर्स फ़ीड कर रहे थे इसको, उसका फ्लो कम हो गया और ये रिवर बन गया। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि ये कैसे पहले, क्योंकि ये फ्रेश वाटर रिवर था और फिर ये अब सॉल्ट वाटर लेक है, हाईएस्ट मेरे ख्याल से one of the highest salt water lakes हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी। तो ये देख रहे हैं हम, ये यहाँ से आ रहा है, सॉरी ये यहाँ से आ रहा है, तो ये चाइना का हिस्सा है और यहाँ पे ये फोर फिंगर्स और एट फिंगर्स की जो बातें हम सुनते रहते हैं, और ये श्योक यहाँ पे है। तो श्योक रिवर पे ये मिल जाता है यहाँ पे, तो ये ट्रिब्यूटरी थी इसकी। और फिर कैसे ये Global Warming के कारण पैंगोंग लेक जो है ये ये डाइंग रिवर मैं इसको बोलता हूँ कि ये कैसे Global Warming का लेक्स पे कैसे और रिवर्स पे कैसे इम्पैक्ट रहा है Himalaya में, बहुत इंटरेस्टिंग है ये समझने। अब ये impact of climate change, impact of climate change अगर हम एज ए जियोलॉजिस्ट अगर आप मेरे से बात करेंगे कि क्या मैं समझता हूँ इसमें, तो ये है कि ये ग्लेशियल मेल्ट होंगे। जब ग्लेशियल मेल्ट होंगे तो मोर फ्लैश फ्लडिंग होगी गर्मियों में। उसके कारण क्या होएगा, जब सी लेवल राइज कर जाएगा तो मानसून की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, साइक्लोन्स की फ्रीक्वेंसी साइक्लोन्स की फ्रीक्वेंसी भी बढ़ जाएगी और मानसून की कैरिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी, और फिर वहाँ पे भी हमारे को तो बेसिकली क्या है कि Global Warming के कारण हम देख रहे हैं water in the system increases, मतलब precipitation in the form of fresh water increase कर जाएगा। पर प्रेसिपिटेशन जो स्नो के मामले में है वो होएगी, लेकिन वो इतनी नहीं होएगी जितनी पहले होती थी, और वो सारा का सारा मेल्ट होएगा, तो उसके कारण फ्लड आएँगे। और जियोलॉजिस्ट जियोलॉजी के नाते हम इसको ऐसे मानेंगे कि this is just acting as a transporting agency to deposit to transport all the sediments, जितने भी सेडिमेंट्स डिपॉजिट हुए थे ड्यूरिंग ग्लोबल कूलिंग टाइम्स में, उसको ट्रांसपोर्ट करना है। पहाड़ों की जैसे खरदुंगला की चोटी से ले जाके इंदस में डालना, इंदस ले जाएगी अपना बे ऑफ बंगाल में, और ट्रांसपोर्ट करते करते नंगा पर्वत से टर्न लेगी और वहाँ से जितने सेडिमेंट्स होंगे और करते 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 चर्निंग करते करते वहाँ पे जाके वो डिपॉजिट करेंगी बे अरेबियन सी में, और फिर वहाँ पे एक और सेडिमेंटेशन और सेडिमेंट्री प्रोसेस शुरू हो जाएगा। उसके बाद Rocks फॉर्मेशन शुरू हो जाएँगी और फिर वो एक रॉक साइकिल है बेसिकली ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी, और ये रॉक साइकिल को कंप्लीट करती है Global Warming और ग्लोबल कूलिंग।
तो Global Warming फेनोमिना है ultimately it is a geological phenomena और जो Global Warming या global cooling is a geological phenomena it has nothing to do with man made activities और टेम्परेचर्स ठीक है? टेम्परेचर इंक्रीज होएगा डिक्रीज होएगा, वो थोड़ी स्मॉल प्रक्रिया है, उससे पोल्यूशन लेवल्स का हम देख सकते हैं। लेकिन जो Global Warming है, जैसे वो सूरज का दिन, सूरज का टाइम है और चंद्रमा नाइट रात मतलब जब सूरज और जैसे हम डे एंड नाइट देखते हैं, उसी तरह Global Warming और ग्लोबल कूलिंग की साइकिल्स को भी अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। तो अब इसका जो इम्पैक्ट अगर हम हिमालयन ग्लेशियर्स में, जैसे मैं पहले ही बता चुका हूँ तो हिमालयन ग्लेशियर्स में जो बहुत बड़ा इम्पैक्ट हो चुका है, वो सारे के सारे ये रिसीड कर चुके हैं या एक्सटिंक्ट हो चुके हैं या on the verge of extinction है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट मैं बोल रहा हूँ, लेकिन ये ट्रुथ है, जिसे मैंने आपको ग्लेशियर्स का दिखाया और काराकोरम रेंज में भी कोई अच्छी स्थिति नहीं है। अगर काराकोरम में हो भी जाएगा तो भी हमारे वो हिमालयन पार्ट में बहुत कम उसका असर होने वाला है, क्योंकि वो श्योक से पानी सारा चला जाएगा तो श्योक श्योक तो सीधा आगे जाके मिलेगी, वो हमारे हमारे को कोई इतना ज़्यादा उसका बेनिफिट नहीं है। लेकिन ओवरऑल सिनेरियो क्या है कि हमारा हिमालयन में ग्लेशियर्स को बचाने की बहुत आवश्यकता है और बचाने की भी आवश्यकता है और उनको प्रिजर्व करने की भी आवश्यकता है। और कैसे करना है कि जैसे रोड्स जो हैं, रोड्स के लिए हम वो टनल्स बना लें, उसके लिए रोड्स के लिए हम खरदुंगला को क्लियर ना करें या तंगलंगला को क्लियर ना करें या इन ग्लेशियर्स को उसमें जैसे रोहतांग में टनल बन गई है तो ऊपर का ग्लेशियर्स प्रिजर्व हो जाएगा, तो उससे क्या होएगा, मनाली के लिए पानी के रिसोर्सेज बढ़ जाएँगे because they are the store houses of fresh water resources, ऐसे समझना चाहिए हमारे को। पर यहाँ पे हम खुश होते हैं कि जब हम रोड क्लियर कर लेते हैं और ग्लेशियर्स को एक्सटिंक्ट कर देते हैं, ये बड़ी एक दुविधा वाली बात है, ये मैन मेड एक्टिविटी है कि हम ग्लेशियर्स को ही नहीं प्रिजर्व करना चाहते हैं यहाँ, तो टनल्स बन जाए, उससे सब अच्छा हो जाए। फिर फ्लैश फ्लडिंग एक्टिविटी है, डिस्ट्रक्शन ऑफ इंडस सिविलाइजेशन, तो जितनी भी इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, सरस्वती वैली सिविलाइजेशन थी, सबसे पहले सरस्वती थी, फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन आई, हड़प्पन सिविलाइजेशन आई, तो ये सारे की सारी जितनी भी सिविलाइजेशन थी कैसे एक्सटिंक्ट हो गई, इनका इम्पैक्ट है Global Warming के साथ। Global Warming के कारण जब भी साइकिल बदलती है, कूलिंग होती है तो फिर ये हो जाता है, फिर जब वार्मिंग होती है फिर फ्लडिंग होती है, फिर ये बह जाती थी, क्योंकि ये इंडस वैली वैलीज के अलॉन्ग सिविलाइजेशन थी, तो इनका इम्पैक्ट जो था वो क्लाइमेट चेंज के साथ बहुत ज़्यादा था। देखें तो impact of warming on fresh water resources मैंने पहले बता दिया। अब क्या होएगा, जब आपके पास ग्लेशियर्स ही नहीं रहेंगे तो फ्रेश वाटर रिसोर्सेज पहले से स्क्वीज्ड अप है। इंदस रिवर पहले कितनी बड़ी थी, श्योक रिवर कम से कम कितना बड़ा उसका स्पैन था, आठ से दस किलोमीटर तक का हम उसके डाया देख सकते हैं जो ग्लेशियर है, पर अब अब वो बिल्कुल स्क्वीज्ड अप है। इंदस रिवर भी ऐसी है और जितने भी मेजर रिवर्स हैं सिर्फ ये सीजन्स में मतलब बढ़ जाती हैं इनकी जब गर्मियाँ होती हैं, लेकिन अदरवाइज ये स्क्वीज्ड अप हैं बिकॉज ग्लेशियर्स का मात्रा बहुत कम हो गई है। तो जितनी भी वाटर सप्लाई स्कीम्स हैं जो स्प्रिंग वाटर सोर्सेज में बेस्ड हैं या जो हैं, वो भी खतरे में पड़ सकती हैं, जो छोटी छोटी गाँवों को फीड करती हैं, क्योंकि स्प्रिंग सोर्सेज में भी इसका बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा और कॉस्ट ऑफ वाटर इंक्रीज कर जाएगा। तो रिवर्स भी हमने देखा, जैसे पेंगोंग रिवर था, फिर वो लेक बन गया और वो भी अब सॉल्ट वाटर लेक हो गया, तो उसमें रिसोर्सेज की ऐसे ऐसे धीरे धीरे क्रंच आना शुरू हो जाएगा वाटर रिसोर्सेज का आने वाले समय में, जैसे जैसे वार्मिंग बढ़ती रहेगी। बिल्डिंग्स में इसका देख रहे हैं हम बहुत इंपॉर्टेंट इम्पैक्ट देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे देखेंगे ये Leh पैलेस है, तो इसकी बिल्डिंग्स जो थी, ये इसके जो शीशे थे बड़े छोटे छोटे थे, खिड़कियाँ इसकी बहुत छोटी छोटी थी, पर अब इसी के नीचे जो नए घर बन रहे हैं उनमें बड़े बड़े शीशे नजर आ रहे हैं आपको, छोटे छोटे शीशे कम हो गए। तो ये क्या है, वार्मिंग को डिपिक्ट करता है। ऐसी ये मोनेस्ट्रीज हैं, यहाँ पे छोटे छोटे शीशे हैं, जो नई मोनेस्ट्रीज बन रही हैं उनमें सारे शीशे ही शीशे हैं। तो ये ग्लोबल कूलिंग और Global Warming को आप बिल्डिंग के पैटर्न से भी देख सकते हैं। और ये मॉडर्न बिल्डिंग्स हैं, इनको अब सिर्फ शीशे ही चाहिए, तो ये भी एक विषय है कि, कि कैसे हम इसको केटर करते हैं। एनर्जी का भी इसमें बहुत फ्यूचरिस्टिक अगर सिनेरियो देखें, जब Himalaya में ग्लेशियर ही नहीं रहेंगे, या ग्लेशियर जैसे मैं बोल रहा हूँ कि एक्सटिंक्ट हैं या on the verge of extinction हो रहे हैं, तो आपके पास पानी की मात्रा Himalaya में बहुत कम आने वाली है Global Warming के कारण। तो फिर क्या है, तो बेसिकली जितने भी हाइड्रल पावर प्रोजेक्ट्स हैं, अगर बाई चांस हमारी कूलिंग टाइम्स नहीं आते तो वार्मिंग टाइम्स के कारण जितनी भी हाइड्रल पावर में जितने भी इन्वेस्टमेंट्स हैं वो खतरे में आ सकती हैं, फ्लैश फ्लडिंग हो सकती है, डैम्स की लाइफ भी पचास, सीमेंट की लाइफ जैसे पचास से सत्तर साल तक होती है, तो उनकी भी लाइफ है, तो वो कितना कितना वो कर सकते हैं। तो ये देखते हैं हम कि जो हाइड्रल पावर प्रोजेक्ट्स हैं, जितने भी जो वो हैं वो भी सारे वो आ सकते हैं साइक्लोन्स के कारण। कोस्टल्स में जैसे फ्लोरिडा में जो अगर हम देखेंगे तो ईस्टर्न पार्ट ऑफ अमेरिका, उसमें साइक्लोन्स की ज़्यादा मात्रा आ जाएगी, और वेस्टर्न पार्ट ऑफ यूरोप उसमें भी साइक्लोन्स की ज़्यादा मात्रा आ जाएगी। तो ये हमारे को देखने वाली बातें हैं कि क्यों क्यों ज़्यादा आ जाएंगी, क्योंकि अब आर्टिक में ग्लेशियर्स की, Himalaya में तो ख़त्म हो गए ग्लेशियर्स, इतने ज़्यादा नहीं रहे, तो हमारे को इतना ज़्यादा जो हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, जो पुरानी सिविलाइजेशन थी, वो सारी इन ग्लेशियर्स के कारण खत्म हो गई है। लेकिन अब जब आर्टिक और एंटार्क्टिक की जब बात हम करते हैं तो वहाँ पे जो इम्पैक्ट होने वाला है वो अमेरिका और यूरोप में ज़्यादा होने वाला है उसकी, क्योंकि लैंड सबमर्जेंस, डेनमार्क इतना क्यों परेशान है, क्योंकि वो और ये अपना हॉलैंड, ये सारे के सारे मतलब ऑलमोस्ट कोस्टल कंट्रीज हैं, और ये एकदम अगर थोड़ा सा भी सी लेवल बढ़ता है तो इनमें सबसे ज़्यादा इनको ड्राउनिंग, जैसे हमारी द्वारका सबमर्ज हो गई थी, तो इनको भी अपने कोस्टल रीजन्स की सिटीज़ को ड्राउन होने का बहुत ज़्यादा खतरा है। तो और ये हो भी हो भी रहा है कि फ्लोरिडा में जैसे बहुत ज़्यादा साइक्लोन्स आ रहे हैं, या तो हमारे को ये देखने वाली बात है कि जो कोस्टल रीजन्स हैं वहाँ पे साइक्लोन्स बढ़ेंगे और जो माउंटेन रीजन्स हैं वहाँ पे हमारे को इन्वेस्टमेंट्स अपनी एनर्जी के बारे में भी देखने पड़ेंगे। तो अब इतनी सारा ये मैंने भी बता दिया तो आपको सारा ऐसे ही लग रहा होगा कि ये तो और ज़्यादा पिक्चर भयानक हो गई है, पर ऐसा कुछ नहीं है। अगर हम नेचर को समझ जाएँ और नेचर के साथ चलें तो जैसे पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है तो अब ग्लेशियर नहीं रहेंगे, लेकिन हमारे को जो अपने ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज हैं और जो रिवर्स हैं, जो रेन वाटर्स के कारण इतना पानी आएगा तो उसको हम चैनलाइज कैसे करेंगे, ये उसकी तरफ़ हमारे को सोचने की ज़रूरत है। तो पानी हमारे पास बहुत मात्रा में बढ़ेगा, लेकिन वो बड़ा इरेटिक सा होगा, और उसके साथ अब हमारे को नई टेक्नोलॉजीज और नया सोच के साथ उसके साथ हमारे को करना पड़ेगा तो पानी की मात्रा तो बढ़ेगी बढ़ेगी। और ये देख सकते हो आपकी एक सौ ये मतलब एक हज़ार साल पहले की बात है तो ये मोनेस्ट्री जब थी तो उसके लेक के पास बनी हुई, लेक था वहाँ पे तो मोनेस्ट्री नहीं थी। फिर लामा आए यूरू, उन्होंने उसके टाइम में ये लेक बर्स्ट किया और वहाँ पे जो Rocks थे वहाँ पे ये सस्टेनेबल हैबिटेट बन गया, ठीक है। और अभी तक ये मोनेस्ट्रीज एक एक हज़ार साल पुरानी है, वहीं पे टिकी हुई हैं और ग्लेशियर्स भी पड़ते हैं वहाँ पे, ग्लेशियल लेक्स भी हैं, थे पेलियो ग्लेशियर लेक्स जो बर्स्ट कर गए। और ये फ्रेजाइल एनवायरनमेंट लगती है, लेकिन जब इसकी जब आप जियोलॉजिकल स्टेबलाइजेशन देखोगे तो बहुत सही जगह में है, माउंटेन पीक्स पीक है इसकी और हार्ड रॉक पे इसकी सारी मोनेस्ट्री बनी हुई है, लेकिन दूर से लगता है कि ये उसमें क्रम्पल कर जाएगी, लेकिन ये बहुत इंटरेस्टिंग है। तो Global Warming जो है, मिसकंसेप्शन आप निकाल दीजिए, आदमी इतना बड़ा नहीं है कि वो Global Warming को कुछ भी इम्पैक्ट कर सकता वो एक कर सकता है, पोल्यूशन क्रिएट कर सकता है, पोल्यूटिंग टेक्नोलॉजीज हैं, द मोमेंट पोल्यूटिंग टेक्नोलॉजीज ठीक हो जाएंगी, आपका पोल्यूशन लेवल ठीक हो जाएगा। और अब हमारे को उसकी तरफ काम भी करना है। फिर हमें अपनी वाटर बॉडीज़ को पोल्यूट नहीं करना है, अपने लैंड को पोल्यूट नहीं करना है, अपनी एयर को पोल्यूट नहीं करना है, तो उससे हमारा पोल्यूशन लेवल अच्छा हो जाएगा, हम अच्छी तरह रह सकते हैं। पर उसके कारण हम क्लाइमेट चेंज को नहीं बदल सकते, क्योंकि क्लाइमेट चेंज, Global Warming और ग्लोबल कूलिंग एक नेचुरल प्रक्रिया है, ये हमारे को समझने की बात है। पोल्यूटिंग टेक्नोलॉजीज को इम्प्रूव करने से हम पोल्यूशन के लेवल्स बदल सकते हैं। अपनी हैबिट्स को इम्प्रूव करने के कारण हम जो गंगा आपके दिल्ली में बह रही है, जो बिल्कुल पोल्यूटेड है, तो वो उसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं, उसका पोल्यूशन लेवल, और उसको हम पीने योग्य बना सकते हैं पानी को। पर, पर ये नहीं हो सकता कि आप पानी की पर ये कह लें कि हम इससे अगर हमने पोल्यूशन ठीक कर लिया तो हमने Global Warming को भी कंट्रोल कर लिया। ये एक बड़ी बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन हमारे को यूनाइटेड नेशंस आईपीसीसी ने दी है, और मेरे को पता नहीं वो जब थोड़े सालों बाद जब हकीकत समझ में आएगी तो जो उसका पीस प्राइज दिया गया है उसको यूनाइटेड नेशंस का, तो वो भी मेरे ख्याल से ये वापस होना चाहिए, क्योंकि ये बड़े बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन उन्होंने पैदा की।
तो अगर Global Warming है तो best part of this planet है तो क्योंकि देखिए आप ड्रेस अच्छा पहन सकती हैं, आप आप घूम सकते हैं, आप नॉर्मल पानी को पी सकते हैं। ग्लोबल कूलिंग टाइम्स बिल्कुल विपरीत है। आप आर्टिक में जाके और एंटार्क्टिक वाले ड्रेस देखिए, आप कभी ऐसे बैठ ही नहीं सकते, आप बीचेस में नहीं जा सकते, आप निकर नहीं पहन सकते, क्योंकि वहाँ पे ग्लोबल कूलिंग टाइम्स हैं। तो जो Global Warming है, this is the best part to be on this planet Earth. नहीं तो जिसको ये पसंद नहीं आता, ये जितने भी लोग इसके बारे में कुछ गलत अफवाह उड़ा रहे हैं या गलत कह रहे हैं, तो ग्लोबल कूलिंग टाइम्स में चले जाएं। अगर एक्सपीरियंस करना है तो उसको आर्टिक और एंटार्क्टिक में छः छः महीने या एक एक साल रह के देखिए, फिर आपको पता लगेगा कि इसकी अहमियत कितनी ज़्यादा है वार्मिंग की। तो मैं ये टेडेक्स टॉक मैंने की थी बहुत पहले, तो वो भी मेरा ख्याल जयपुर में ही की थी, या जयपुर में या उदयपुर में की थी शायद, अ, किसी इंस्टीट्यूट ने मेरे को बुलाया था। तो क्लाइमेट चेंज जो है basically is a geological phenomena, जैसे मैंने पहले बोला, तो उसको therefore the solutions to combat climate change need to be geological. वो सॉल्यूशंस क्या हैं? Build sustainable habitats in geologically favourable locations, environments. और वो क्या है भैया, कोस्ट के पास मत जाओ। कोणार्क का टेम्पल हजारों साल पहले से बना हुआ है, कोस्ट के पास है उड़ीसा में, कोस्ट दूर है, उसको आज तक कोई छू नहीं पाया वहां तक। इस तरह की अगर हम इंस्टीट्यूट्स बनाएंगे, जैसे कोणार्क टेम्पल थे या जो जितने भी हमारे पुराने टेम्पल जिनको जो सोलर, सोलर यूनिवर्सिटी है बेसिकली, तो इस तरह के जो इंस्टीट्यूट्स तो हम बना देते हैं, लेकिन वो गड़बड़ हो जाते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं, क्योंकि वो जियोलॉजिकली स्टेबल लोकेशन पे नहीं है। लेकिन जो हमारी पुरानी परंपरा रही है, चाहे वो हम कोणार्क टेम्पल को ले लें या लद्दाख की मोनेस्ट्रीज को ले लें, हज़ार हज़ार साल पहले हैं, Leh फ्लड में 2010 में उनका कुछ भी बाल बांका नहीं हुआ था। ऐसे ही आप देख लो, जब सुनामी आई थी तो पुराने स्ट्रक्चर्स को कुछ नहीं हुआ था, जितनी नई बिल्डिंग्स थी सब तहस नहस हो गई थी। तो ये जो मंदिर थे, ये मंदिर नहीं है बेसिकली, ये मोनेस्ट्री जो ऐसे नहीं बनाने नहीं देते थे पहाड़ों के ऊपर, उनका एक सिग्निफिकेंस था। जो Leh पैलेस है यहाँ पे, वही पाँच सौ छः सौ साल है, नाइन स्टोरीज है, हाईएस्ट सिस्मिक जोन में है। तो सिंपल जियोलॉजिकली फेवरेबल लोकेशन में अगर आप कुछ भी करेंगे तो वही बेहतर है, अन्यथा सब प्रॉब्लम में आ जाएगा। तो ये सिंपल से सॉल्यूशन है। कोस्ट में अपना आप जितना भी आपकी कोस्ट में मत जाइए, जहाँ पे भी वो पुराने मंदिर बने हुए हैं कोस्ट के पास, उससे थोड़ा सा पीछे रहिए और उसको एक बॉर्डर लाइन मान लीजिए, तो आपको साइक्लोन ज़्यादा प्रभावित नहीं करेंगे। ऐसे ही जितने पुराने रिवर पेलियो चैनल्स हैं उनको छोड़ दीजिए। लैंड ग्रैब करने के चक्कर में और उसको करने के चक्कर में वो रिवर्स जो पेलियो चैनल्स हैं उनको हम ऑक्यूपाई कर देते हैं, फिर फ्लैश फ्लड आता है और फिर वो सारे का सारा तहस नहस हो जाता है और फिर हम कहते हैं Global Warming को देते हैं। अगर हम देखेंगे तो पुरानी सभ्यता के साथ अगर हम रहेंगे तो हम बेस्ट रहेंगे सस्टेनेबल जियोलॉजिकल लोकेशंस में, अन्यथा हम प्रॉब्लम में आ जाएंगे। और अपनी मैं लास्ट स्लाइड जो मैंने फर्स्ट स्लाइड से कंक्लूड की थी, मैं उसी से ही ख़त्म करना चाहूँगा। देख रहे हैं कि एक स्ट्रीम जो है ये वाली, ये सारी की सारी फ्रीज हो चुकी है। अभी अभी ये मैंने लेटेस्ट खींची है, यहाँ पे मैं लद्दाख में हूँ, तो ये सारी की सारी फ्रीज हो और ये ग्लोबल कूलिंग टाइम्स को दर्शाती है इन फ्यूचर। और ये जो है ये वार्मिंग टाइम को, जब भी वार्मिंग आएगी तो पानी आएगा, जब भी कूलिंग आएगी तो फ्रीजिंग आएगा। तो ये स्लाइड, ये ये जो ये जो थोड़ी सी थोड़ी सी मिली थी जब हम यहाँ पे अभी ट्रेवर्स कर रहे थे, तो ये मेरे को ग्लोबल कूलिंग और Global Warming टाइम्स को एक्सप्लेन करने में सबके लिए बहुत अहम है। और ऐसे ही ऐसी ऐसे ही कूलिंग आएगी तो ये सारी की सारी जमनी शुरू हो जाएगी। अगर मैं थोड़े सा थोड़े दिनों के बाद जाऊंगा तो ये वाली स्ट्रीम भी जमी होएगी। तो वो ग्लोबल कूलिंग टाइम्स हैं। अगर वार्मिंग टाइम्स हमारे को चाहिए तो पानी बहते रहने दीजिए, एंजॉय कीजिए, अन्यथा ग्लोबल कूलिंग टाइम्स की तरह हम सब फ्रीज हो जाएंगे। धन्यवाद। Enjoy global warming, that's the best part to be on this planet Earth. Thank you बोलता हूँ ऑर्गेनाइजर्स का, जिन्होंने मेरे को मौका दिया यहाँ पे इधर प्रेजेंट करने का। और मैं आप सबसे सॉरी चाहता हूँ क्योंकि यहाँ पे इंटरनेट इतना अच्छा नहीं होता था, तो मैंने प्री रिकॉर्ड करने की कोशिश की किसी।